हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को इस चैनल पे दोबारा स्वागत है। यह क्यूज का डिस्कशन है और आज का क्यूज पर्यावरण के प्रश्नों पर आधारित है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस सरकार ने मो सरकार अभियान लॉन्च किया था? इसका सही जवाब क्या होगा? आपके पास पांच सेकंड का समय है, अगर जवाब मालूम है तो कमेंट में बताइए। तो मो सरकार अभियान उड़ीसा सरकार ने लॉन्च किया था। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने गांधी जयंती के अवसर पर मो सरकार अभियान को लॉन्च किया था। इस अभियान के तहत लोगों को उत्तम सरकारी सेवाएं दी जाएगी और इस अभियान के तहत सरकारी दफ्तरों में काम करवाने के लिए आने वाले लोगों से फीडबैक ली जाएगी और इस फीडबैक के आधार पर सरकारी कर्मचारियों को रैंकिंग दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित बहुपक्षीय सम्मेलनों में से कौन सा अस्थायी कार्बनिक प्रदूषक से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करने के लिए है? बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है स्टॉकहोम सम्मेलन। बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। स्टॉकहोम सम्मेलन अस्थायी कार्बनिक प्रदूषकों से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करने के लिए है। नेक्स्ट, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड किसका रजिस्टर है? इसका सही जवाब क्या होगा? मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड किसका रजिस्टर है? इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, मानव जनित गतिविधियों के तहत खतरे में जलीय स्थान, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। मानव जनित गतिविधियों से उत्पन्न प्रदूषण से खतरे में स्थित जलीय स्थानों को मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में रखा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी से कोयले की खान में काम करने वाले मजदूरों की उम्र कम हो जाती है और उस बीमारी को ब्लैक लंग्स बीमारी भी कहते हैं? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, क्लोम गोलाणु रुग्णता। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, क्लोम गोलाणु रुग्णता मुख्य रूप से खदानों में काम करने वाले लोगों को होती है और इसका कोई अस्थायी इलाज अभी तक नहीं है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वाले को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? चार ऑप्शन है, ऑप्शन देख लीजिए और कमेंट में बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब है अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार, यानी सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में देख लेते हैं। अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वाले को दिया जाता है। इसमें एक लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। नेक्स्ट, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहां पे है? ऑप्शन देखिए, कमेंट में बताइए इसका सही जवाब क्या होगा।
दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है। ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में श्रीनगर से 22 किलोमीटर की दूरी पर है। इसका मुख्य जो जानवर है कौन सा है? बारहसिंघा। यानी इस जो राष्ट्रीय उद्यान में मुख्य जानवर है वो कौन है? बारहसिंघा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, समताप मंडल की ओजोन गैस की परत की मोटाई किस इकाई में नापी जाती है? बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है डॉब्सन इकाई। यानी इस आ, जो समताप मंडल की ओजोन गैस की परत की मोटाई है डॉब्सन इकाई में मापी जाती है। तो बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है और इसके बारे में देख लेते हैं। ओजोन परत की खोज 1913 में फ्रेंच वैज्ञानिक चार्ल्स फ्रवे और हेनरी बिसोन ने की थी। इसके गुणों का अध्ययन वैज्ञानिक जी एम बी डॉब्सन ने किया था। उन्होंने इसकी मोटाई नापने के लिए स्पेक्ट्रोफोटोमीटर विकसित किया था। उन्हीं के नाम पर ओजोन परत की मोटाई जो है डॉब्सन इकाई में नापी जाती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जक देशों की सूची किस स्रोत से कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन पर आधारित होती है? इसका सही जवाब क्या है? देखिए इसका सही जवाब है जीवाश्म ईंधन का जलना और सीमेंट उद्योग, यानी सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों, सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जक देशों की सूची जीवाश्म ईंधन जलने और सीमेंट उद्योगों से उत्सर्जित कार्बन डाइऑक्साइड पर आधारित होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, विश्व में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है कौन सा है? इसका नाम बताइए। इसका सही जवाब है जलवाष्प, बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। जलवाष्प, जो जल वाष्प है सबसे ज्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह साफ आसमान में 36 से 66 और बादल वाले आकाश में जो है 66 से 86% ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्टोजोना प्रोटोकॉल किसके सुरक्षित उपयोग, स्थानांतरण और हैंडलिंग के बारे में है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है संशोधित जीवित जीव, यानी सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है।
कार्टोजोना प्रोटोकॉल 29 जनवरी 2000 को हस्ताक्षरित हुआ और 11 दिसंबर 2003 से लागू हो गया। यह एलएमओ के सुरक्षित उपयोग, स्थानांतरण और हैंडलिंग के बारे में है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तटीय विनिमय क्षेत्र के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कि कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है, भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे में सीआरजेड अधिसूचना में तटीय क्षेत्र उच्च ज्वार पर आधारित है। दूसरा स्टेटमेंट है, 2004 का स्वामीनाथन रिपोर्ट इस बात का रिव्यू करने के लिए था कि उच्च ज्वार लाइन सर्वोत्तम अभ्यास नहीं है और कम वैज्ञानिक है। तीसरा, सीआरजेड अधिसूचना 2011 एचटीएल के बजाय तटस्थ किनारों पर निर्भरता रेखा की सीमा तय की गई है। इनमें से कौन कौन जो है स्टेटमेंट सही है? देखिए, पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, आपका बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला समुद्री जैव विविधता के लिए राष्ट्रीय केंद्र कहां पे है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है Jamnagar. D option correct option है। भारत का पहला समुद्री जैव विविधता के लिए राष्ट्रीय केंद्र जामनगर में है। जामनगर जो है गुजरात का एक नगर है। नेक्स्ट, जट्रोफा कर्कस कहां पाए जाते हैं? जट्रोफा कर्कस मध्य अमेरिका में पाया जाता है। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। जट्रोफा कर्कस मध्य अमेरिका का एक प्रमुख पौधा है। यह एक बड़ा पादप है जो झाड़ियों के रूप में अर्ध शुष्क क्षेत्रों में उगता है। इस पादप से प्राप्त होने वाले बीजों में 25 से 30 प्रतिशत तक तेल निकाला जा सकता है। यह तेल कार, पंखा आदि चलाने के काम में आते हैं। नेक्स्ट, महेश रंगराजन समिति ने किस उद्देश्य के लिए वन्य जीव अधिनियम में सुधार की सिफारिश की है? देखिए, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन को एनालिसिस करिए फिर बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। आपको 10 सेकंड का समय दिया जा रहा है। इसका सही जवाब है राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण स्थापित करने के लिए, यानी बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। महेश रंगराजन समिति ने राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण एनईसीए स्थापित करने के लिए वन्य जीव अधिनियम में सुधार करने की सिफारिश की है। नेक्स्ट, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए और बताना है कि इनमें से कौन जो है जैविक नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहायक है। तो बताइए इनमें से कौन कौन है। पहला है आयरन, सॉरी आयरन, दूसरा है मोलिब्डेनम, तीसरा है मैग्नीशियम। इन तीनों में बताना है कि कौन जो है जैविक नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहायक है। इसका सही जवाब क्या होगा?
इसका सही जवाब है आयरन और मोलिब्डेनम, यानी कि आपका पहला दूसरा ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, इसका नाम याद रखिएगा, आयरन और मोलिब्डेनम जो है ये जो जैविक नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहायक होते हैं। कौन कौन? आयरन और मोलिब्डेनम। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए, इनमें से कौन जो है धरती पर ओजोन बनाने में सहायक है? तो तीन इसमें जो है स्टेटमेंट में दिया गया है कि नाइट्रोजन ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और मेथेन, इन तीनों में कौन जो है धरती पर ओजोन बनाने में सहायक है? सही जवाब क्या है? अगर जवाब आपको मालूम है तो कमेंट में बता सकते हैं। देखिए इसमें जो पहला और तीसरा है, इसमें पहला और तीसरा नाइट्रोजन ऑक्साइड और मेथेन धरती पर ओजोन बनाने में सहायक है, यानी इसमें जो ऑप्शन है पहला तीसरा, यानी सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। नाइट्रोजन ऑक्साइड और मेथेन धरती पर ओजोन बनाती है। ओजोन परत आकाश में तो पृथ्वी तक जो है पराबैंगनी किरण पहुंचने से रोकती है, जबकि धरती पर उपस्थित ओजोन परत एक प्रदूषक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, आर्गन पृथ्वी पर पाए जाने वाली तीसरी सबसे बड़ी गैस है। यह किस समस्थानिक के विघटन से बनता है? सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है, बताइए, के फोर्टी, यानी ए ऑप्शन आपका जो है करेक्ट ऑप्शन है। आर्गन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बाद तीसरा सबसे ज्यादा पाए जाने वाली गैस है। यह जीरो दशमलव नाइन थ्री परसेंट पाई जाती है और यह के फोर्टी के विघटन से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रदेश में विश्व धरोहर में शामिल टाइगर रिजर्व है? बताइए किस प्रदेश में विश्व धरोहर में शामिल टाइगर रिजर्व है, बताना है। इसका सही जवाब क्या है? असम में जो टाइगर रिजर्व है असम का, वो विश्व धरोहर के सूची में जो है शामिल है, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। असम में कौन सा टाइगर रिजर्व है आपको पता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानस टाइगर रिजर्व असम में हिमालय के तलहटी में है, यह विश्व धरोहर में शामिल है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला है एनटीसीए यानी राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, एक वैधानिक निकाय है। दूसरा स्टेटमेंट है एनटीसीए की घोषणा वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम में संशोधन के बाद हुई थी। इनमें से कौन सा कथन सत्य कथन है?
बताइए इसका सही जवाब क्या है? ये दोनों कथन जो है सत्य है, यानी आपका सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, दोनों स्टेटमेंट सत्य है। एनटीसीए यानी राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एक वैधानिक निकाय है और इसकी घोषणा वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम में जो है संशोधन के बाद हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामेंग एलिफेंट रिजर्व और देवमाली एलिफेंट रिजर्व किस प्रदेश में है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है Arunachal Pradesh. A option correct option है। कामेंग एलिफेंट रिजर्व और देवमाली एलिफेंट रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में है, तो इन दोनों का नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्याओं के पारिस्थितिक पिरामिड केंद्र में व्यापक है? सही जवाब क्या होगा? अगर जवाब आपको मालूम है तो कमेंट में बताइए। इसका सही जवाब है वन पारिस्थितिकी तंत्र, यानी डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। वन पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी पिरामिड के केंद्र में है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला है, वन्यजीव क्षेत्रों, रिजर्व और प्रोटेक्टेड क्षेत्रों में मनुष्यों का हस्तक्षेप लिविंग लेबोरेटरी कहा जाता है। दूसरा है, सॉरी, वन्य जीव रिजर्व में किसी भी अनुसंधान की परमिशन नहीं है। इन दोनों स्टेटमेंट में से बताना है कौन सा कथन जो है सही है। देखिए इसमें जो सही है पहला स्टेटमेंट सही है, केवल ए, केवल एक आपका सही जवाब है, यानी ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। केवल पहला कथन सत्य है क्योंकि वन्य जीव रिजर्व क्षेत्र में शासन का आदेश लेकर बिना पशुओं को क्षति पहुंचाए अनुसंधान किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, विश्व का पहला ओजोन परत संरक्षण के लिए सम्मेलन कहां पर हुआ था? इसका सही जवाब है वियना में, यानी आपका बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ओजोन परत संरक्षण के लिए पहला सम्मेलन 1985 में ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में हुआ, जो 1988 में लागू हुआ। इसे एक सौ छियानवे देशों में जो है लागू किया, मतलब किया जा चुका है। कितने देशों में? एक सौ छियानवे देशों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन जंगलों में 1932 में भारत की पहली बाघों की जनगणना हुई? इसका सही जवाब क्या होगा? पलामू के जंगलों में 1932 में भारत में पहली बार बाघों की जनगणना हुई, यानी आपका बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, पिट्टी पक्षी अभ्यारण्य कहां पर है? इसका सही जवाब क्या है? पिट्टी पक्षी अभ्यारण्य लक्षद्वीप में है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। विश्व विश्व जल दिवस जो है 22 मार्च को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य है विश्व के सभी देशों में स्वच्छ जल की उपलब्धता सुनिश्चित करना। Next, Silent Valley National Park कहां पर है? Silent Valley National Park Kerala में है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। Silent Valley National Park Kerala में है। यह केरल के पालक्कड़ जिले में है। यह नीलगिरी पहाड़ में है और यह जो है 236.74 वर्ग किलोमीटर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम्बिकुलम वन्य जीव अभयारण्य कहां पे है? परम्बिकुलम वन्य जीव अभयारण्य केरल में है। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। यह पालक्कड़ जिले में है, ठीक है, और यह जो है 89 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। याद रखिएगा किस जिले में है? केरल के पालक्कड़ जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईयूसीएन द्वारा जारी खतरों में प्रजातियों के निम्नलिखित लिस्ट पर ध्यान देना है। इनमें से खतरे के बढ़ते क्रम में प्रजातियों को रखा जाए तो किस प्रकार होगा? आपका सही जवाब क्या है कमेंट में बताइए। सबसे पहले आपको जानना है कि V U, E N, C R और ई डब्ल्यू क्या है और इनको खतरे के बढ़ते क्रम में प्रजातियों को रखा जाए तो इसका सही क्रम क्या होगा। देखिए, पहला आएगा वी यू का, इसके बाद ई एन, इसके बाद सी आर, लास्ट में ई डब्ल्यू, यानी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। इसका सीक्वेंस जो है सी ऑप्शन में दिया गया है। सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। खतरों के बढ़ते क्रम जो है इस प्रकार है। वीयू का मतलब होता है वनरेबल, यानी चपेट में। जो जीव जंतु अभी खतरों से बाहर है पर इनका संरक्षण नहीं किया जाएगा तो ये खतरों के चपेट में आ सकते हैं। ई एन का मतलब होता है इंडेंजर्ड, यानी ये खतरे में आ चुके हैं। सी आर का मतलब होता है क्रिटिकल इंडेंजर्ड, यानी इनकी जो संख्या है जल्द ही विलुप्त होने के कगार पे है। और ई डब्ल्यू का मतलब होता है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, यानी ये जंगलों से अब विलुप्त हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अंतरराष्ट्रीय निकायों में से किसने बाघों को बचाने और बाघ के आवासों को संरक्षित करने के लिए ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव शुरू करने में सक्रिय रुचि ली है? इसका सही जवाब क्या होगा?
इसका सही जवाब है वर्ल्ड बैंक। बी आपका करेक्ट ऑप्शन है। और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर जो है ध्यान दीजिए। पहला है जलवायु लचीला कृषि पर राष्ट्रीय पहल, दूसरा है राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन। इनमें से प्रधानमंत्री की जलवायु परिवर्तन पर योजनाओं में क्या शामिल है? तो राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन जो है प्रधानमंत्री की जलवायु परिवर्तन की योजना में जो है शामिल है, यानी केवल बी आपका सही जवाब है। केवल टू स्टेटमेंट यानी जो सेकंड स्टेटमेंट है आपका सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईची टारगेट किससे संबंधित है? इसका जवाब, सही जवाब क्या होगा? अगर आपको मालूम है तो कमेंट में बताइए। आईची टारगेट ये जो है नागोया प्रोटोकॉल से संबंधित है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा ऐतिहासिक इमारतों को नुकसान करती है, इनमें से कौन सी प्रतिक्रिया का अंतिम उत्पाद है? बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है जिप्सम, यानी बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। अम्लीय वर्षा में सल्फ, आ, सल्फर डाइऑक्साइड होती है जो चूने को जिप्सम में बदल देती है, जिससे ऐतिहासिक इमारतों को नुकसान पहुंचाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य किन तीन प्रदेशों में स्थित है? इसका सही जवाब क्या होगा? राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य जिन तीन प्रदेशों में स्थित है वह राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य जो है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में स्थित है। यह 5400 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यह मुख्य रूप से घड़ियालों, गंगा की डॉल्फिनों आदि के लिए जो है विख्यात है। आगे बढ़ते हैं, जापान की निम्नलिखित दो बीमारियों पर ध्यान दीजिए। पहला है मिनीमाता, दूसरा है इताई इताई। इन बीमारियों के फैलने की दो वजह कौन सी है बताइए? इन दो बीमारियों के फैलने की जो दो वजह है वह है पारा और कैडमियम, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। मीना माता बीमारी का कारण जो है आ, कौन सा तत्व है? पारा। और इताई इताई बीमारी का जो आ, कारण तत्व है वह है कैडमियम, याद रखिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है?
नामदफा राष्ट्रीय उद्यान अरुणाचल प्रदेश में है। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान अरुणाचल प्रदेश में है। यह क्षेत्रफल के हिसाब से तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। इसका क्षेत्रफल एक हजार नौ सौ पचासी दशमलव दो तीन वर्ग किलोमीटर है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में की गई थी। नेक्स्ट, जैव विविधता अधिनियम 2002 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला, जैव विविधता अधिनियम 2002 के अनुसार भारत सरकार जैव विविधता धरोहरों का विकास करेगी। दूसरा है, स्वदेशी इलाज करने वाले वैद्य और हकीमों को जैव विविधता क्षेत्रों में से संसाधनों का उपयोग करने के पहले अनुमति लेनी होगी। तीसरा, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण से बिना अनुमति के बिना जैविक संसाधनों से संबंधित पेटेंट लागू नहीं किया जा सकता है। बताना है कि इनमें से कौन से कथन सत्य है। बताइए, जो इसमें कथन सत्य है वो है आपका केवल तीसरा, यानी कि जो थर्ड स्टेटमेंट है सिर्फ यही सत्य है, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन, मतलब कि जवाब है करेक्ट ऑप्शन है। जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित हुआ था और इसके अनुसार राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण से बिना अनुमति के बिना जैविक संसाधन से संबंधित पेटेंट लागू नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड वेटलैंड की जो वर्ल्ड वेटलैंड डे है इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो बताइए, वर्ल्ड वेटलैंड डे की शुरुआत जो है आपका 1971 में हुआ था। सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। वर्ल्ड वेटलैंड डे जो है हर साल 2 फरवरी को मनाया जाता है और इसकी शुरुआत 1971 से हुई। इसका उद्देश्य विलुप्त होती झील तालाबों को बचाना है। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जो है आवासीय क्षेत्रों में अधिकतम ध्वनि सीमा कितनी हो सकती है? इसका सही जवाब क्या है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा आवासीय क्षेत्र में अधिकतम ध्वनि की जो सीमा है वो है 55 डेसिबल। बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है, बिल्लीगिरी रंगा मंदिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है कर्नाटक, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। बिल्लीगिरी रंगा मंदिर वन्य जीव अभ्यारण्य कर्नाटक में है। यह 540 वर्ग किलोमीटर में फैला है। इसकी स्थापना 1974 में की गई थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में जैविक उर्वरक कौन सा है?
तो जैविक उर्वरक जो है वह राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, सहजीवी संबंध, यानी उपरोक्त सभी। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। जैविक उर्वरक खेती में प्रयोग किए जाते हैं, ये किफायती होने के साथ ही कम प्रदूषक भी होते हैं। Rhizobium, Azotobacter, Aspergillus, Penicillium, Pseudomonas, Bacillus, fluorescent, Pseudomonas, Rhizobium और फ्रेलो फ्रेलोबैक्टीरिया, सॉरी फ्रेलोवोबैक्टीरिया, एसिटोबैक्टर आदि जो है ये जैव उर्वरक है। तो नाम थोड़ा सा अजीब सा है, एक दो बार प्रोनाउंसिएशन कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, जैविक खेती के क्या फायदे हैं? जैविक खेती के जो फायदे हैं आपको ऑप्शन के अनुसार बताना है, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है। देखिए, जैविक खेती के अनेकों फायदे हैं, जिनमें से एक है ऑप्शन के अनुसार वह है यह किफायती होता है, यानी कि ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। जैविक खेती में रासायनिक उत्पादों का जो है उपयोग न करके कंपोस्ट, जैविक खाद आदि का उपयोग किया जाता है। यह किफायती और कम प्रदूषक होती है। नेक्स्ट, मोबाइल फोन से उत्पन्न ई कचरे में कौन सा तत्व होता है? मोबाइल फोन से उत्पन्न ई कचरे में कॉपर होता है। इसमें सही जवाब है ए ऑप्शन। ई कचरा या ई अपशिष्ट बेकार हुए मोबाइल फोन से उत्पन्न होता है, जो पर्यावरण के लिए क्या होते हैं, बहुत घातक होते हैं। इसमें मुख्य रूप से जो है कॉपर पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, पर्यावरण संरक्षण आंदोलन में सहायक पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग के लेखक कौन थे? इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है रसेल कार्सन, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। साइलेंट स्प्रिंग के लेखक रसेल कार्सन थे। यह पुस्तक 27 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ को प्रकाशित हुई थी। यह पेस्टिसाइड के दुष्प्रभाव पर आधारित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह या पिंड उल्टा हरित ग्रह प्रभाव प्रदर्शित करता है? इसका सही जवाब क्या है? जवाब अगर आपको मालूम है तो कमेंट में बताइए। देखिए, इनमें से जो ग्रह या पिंड उल्टा हरित ग्रह जो है प्रभाव प्रदर्शित करता है वह है आपका Titan. D option correct option है। हमारे सौर मंडल में टाइटन जो है उल्टा हरित ग्रह प्रभाव प्रदर्शित करता है। टाइटन शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है। आगे बढ़ते हैं, किस खाद्य श्रृंखला में संख्याओं का पिरामिड उल्टा होता है? ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग एक से दो बार जरूर इसको रिवीजन कर लीजिएगा।
तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है परजीवी खाद्य श्रृंखला, यानी जो है यह पिरामिड उल्टा होता है। आपका सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। परजीवी परजीवी खाद्य श्रृंखला में संख्याओं का जो है पिरामिड हमेशा उल्टा होता है। कार्बन लेवी क्या है बताइए? देखिए कार्बन लेवी जो है यह कार्बन ईंधन पर लगने वाला कर है, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और आगे बढ़ते हैं, भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग जो है सुरक्षित क्षेत्रों में आता है? इसका सही जवाब है पांच percent. B option correct option है। भारत के क्षेत्रफल का पांच परसेंट भाग जो है सुरक्षित क्षेत्र में आता है। नेक्स्ट, जेट्रोफा के अलावा निम्नलिखित में से किस पेड़ के बीज का तेल भारत में सैकड़ों परियोजनाओं के लिए संयंत्र चालक के रूप में साबित हुआ? इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शन के अनुसार आपको जवाब बताना है। इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए इसका सही जवाब है पोंगामिया पिनाटा, यानी बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, और इसके बारे में देख लेते हैं। पोंगामिया पिनाटा का तेल, पोंगामिया तेल भारत में अनेक योजनाओं में जो है संयंत्र तेल के रूप में साबित हुआ है और इसे जैविक तेल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। पहला है समुदाय समुदाय रिजर्व, दूसरा है पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र, तीसरा है जीवमंडल रिजर्व। वन्य जीव पर्यावरण संरक्षण से संबंधित विभिन्न कार्यों में निर्धारित प्रतिक्रियाओं के अनुसार उपयुक्त में से कौन सा जो है भारत में तय किया गया है? इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है केवल पहला, यानी कि समुदाय रिजर्व। समुदाय रिजर्व वन्य जीव और पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। आपका ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पदार्थ निम्नलिखित पदार्थों में से यदि सबकी समान मात्रा जलाई जाए तो सर्वाधिक कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कौन सा पदार्थ करेगा? यानी निम्नलिखित पदार्थ, जो निम्नलिखित पदार्थ हैं जो दिया गया है, इनमें से यदि सबकी समान मात्रा जलाई जाए तो सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कौन सा पदार्थ करेगा? इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है, बताइए, केरोसिन। बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। ये सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन उत, मतलब कि उत्पन्न करेगा, सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड इससे उत्पन्न होंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, जैव ईंधन का क्या उद्देश्य है? इसका उद्देश्य आपको बताना है, इसका सही जवाब क्या होगा। आप ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन को एनालिसिस करिए, फिर बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। देखिए, जैव ईंधन का क्या उद्देश्य है, वैसे इन चारों में से कोई स्टेटमेंट सही नहीं है, यानी इनमें से कोई नहीं, आपका डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, ओजोन डे मनाने की घोषणा किस प्रोटोकॉल में हुई? बताइए इसका सही जवाब क्या है। ओजोन डे मनाने की घोषणा जो है नागोया प्रोटोकॉल में की गई थी, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। वर्ल्ड ओजोन डे या विश्व ओजोन दिवस हर साल 16 सितंबर को मनाया जाता है और इसकी घोषणा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तासी में की गई थी। नेक्स्ट, राष्ट्रीय हरित कोर का क्या उद्देश्य है? सही जवाब क्या होगा? राष्ट्रीय हरित कोर का जो उद्देश्य है युवाओं को पर्यावरण और पारिस्थितिकी के बारे में बताना, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। राष्ट्रीय हरित कोर का उद्देश्य युवाओं को पर्यावरण और पारिस्थितिकी के बारे में जो है बताना होता है, इनके बारे में जागरूक करना होता है। नेक्स्ट, माधव गाडगिल पैनल ने किस क्षेत्र को पारिस्थितिकी के रूप में महत्वपूर्ण क्षेत्र घोषित करने का सुझाव दिया? इसका सही जवाब क्या होगा? जो पैनल होते हैं ना, उसको याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन के सवाल बनते ही बनते हैं। तो माधव गाडगिल पैनल है, ये किस क्षेत्र को पारिस्थितिकी रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्र घोषित करने का सुझाव दिया था? इसका सही जवाब है पश्चिमी घाट। ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। माधव गाडगिल ने पैनल, माधव गाडगिल के जो पैनल थे मई 2011 में पश्चिमी घाट को पारिस्थितिक रूप, पारिस्थितिकी रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्र घोषित करने का सुझाव दिया था। नेक्स्ट, चेंचू जनजाति किस क्षेत्र में वन्य जीव से सुरक्षा से संबंधित है? यानी चेंचू जो जनजाति है किस क्षेत्र में वन्य जीव के सुरक्षा से संबंधित है? आपका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है नागा अर्जुन श्रीशैलम, जो आंध्र प्रदेश में है। ए ऑप्शन सही जवाब है। पर्यावरण मंत्रालय के बयान के अनुसार चेंचू जनजाति आंध्र प्रदेश के नागा अर्जुन श्रीशैलम क्षेत्र में वन्य जीव के संरक्षण से संबंधित है। चेंचू जनजाति दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। चेंचू जनजाति चेंचू भाषा बोलती है। नेक्स्ट, पर्यावरण लेखांकन क्या है? तो पर्यावरण लेखांकन क्या है आपको बताना है। ऑप्शन देख सकते हैं आप यहाँ पे। पहला है यह पर्यावरण या प्राकृतिक संसाधनों की खपत को मापने के लिए जो है एक विधि है। बी ऑप्शन है यह देश के हरित क्षेत्रों का सांख्यिकी विश्लेषण करने का एक तरीका है। सी उपयुक्त दोनों और डी कोई नहीं। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा।
यह पर्यावरण प्राकृतिक संसाधनों की खपत को मापने के लिए एक विधि है, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। तो याद रखिएगा ए आपका सही जवाब है। पर्यावरण लेखांकन को हरित लेखांकन भी कहते हैं। यह पर्यावरण या प्राकृतिक संसाधनों की खपत को मापने के लिए एक विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिली अर्जन सिंह का नाम किस राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है? इसका सही जवाब है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। बी आपका सही जवाब है। बिली अर्जन सिंह का जन्म जो है 1917 में हुआ था। वे जो है एक पूर्व शिकारी थे, किंतु एक छोटे तेंदुए के शिकार के बाद उनका हृदय परिवर्तित हो गया और उन्होंने दुधवा नेशनल पार्क की स्थापना के लिए एक अभियान चलाया। उन्हें 1976 और उन्नीस सौ छियानवे में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने गोल्ड मेडल दिया। उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे में पद्मश्री भी दिया गया और उनका निधन 2010 में हो गया था। नेक्स्ट, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की मुख्य बेंच कहां पर है? इसका सही जवाब है Bhopal. A option correct option है। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम 2010 से हुई। इसका मुख्य उद्देश्य पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित करना है और इसकी स्थापना 5 मई 2010 को हुई। इसका मुख्य जो कार्यालय है कहां पे है? भोपाल में है। नेक्स्ट, निम्न में से क्या पौष्टिक स्तरों पर हमेशा एक खाद्य श्रृंखला में घट जाती है? इसका सही जवाब है ऊर्जा। ऊर्जा जो है आपका आ, सही जवाब होगा। ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए और बताइए कि इनमें से प्राकृतिक गैस के और परंपरागत स्रोत कौन से हैं। तो पहला है सेल गैस, दूसरा है कोयला तल मीथेन, तीसरा है सख्त बलुआ पत्थर और चौथा है मेथेन हाइड्रेट्स। ये सारे जो हैं प्राकृतिक गैस के अपरंपरागत स्रोत है, यानी कि डी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। ये सभी जो है सही हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, साइट्स किस वैश्विक मुद्दे से संबंधित है? तो ये जिस वैश्विक मुद्दे से संबंधित है वो है पर्यावरण संरक्षण, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। साइट पर्यावरण संरक्षण से संबंधित वैश्विक समझौता है। नेक्स्ट, क्लार्क बी बेविन पुरस्कार किससे संबंधित है? क्लार्क बी बेविन पुरस्कार जो है ये वन्य जीव सुरक्षा से संबंधित है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। क्लार्क बी बेविन पुरस्कार वन्य जीव सुरक्षा से संबंधित है। यह वन्य जीव सुरक्षा के लिए कार्य करने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। नेक्स्ट, जी आर आई एच ए नामक ये जो मानक है गृहा, ये किससे संबंधित है? देखिए ये जो गृहा है ये पर्यावरण मानक है। G R I H A मानक जिससे संबंधित है वह पर्यावरण मानक से। तो आपका इसमें बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड का चेयरमैन कौन होता है? राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड का चेयरमैन प्रधानमंत्री होते हैं। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, परम्बिकुलम वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? बताइए। परम्बिकुलम वन्य जीव अभ्यारण्य केरल में है। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। परम्बिकुलम वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये पालक्कड़ जिले में है और 89 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी संधि या प्रोटोकॉल अंटार्कटिका में खनन पर रोक लगाता है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है A option, Antarctica environment protocol. Antarctica environment protocol Antarctica में खनन पर रोक लगाता है। आगे बढ़ते हैं, भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? इसका सही जवाब है राष्ट्रीय समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कच्छ की खाड़ी, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। कच्छ की खाड़ी में स्थित समुद्री राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरासी में की गई थी। फास्ट फूड से निपटने के लिए किस देश में आंदोलन चला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फास्ट फूड से निपटने के लिए जिस देश में आंदोलन चला उस देश का नाम है इटली। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। इटली में फास्ट फूड विरोधी आंदोलन चला था और फास्ट फूड स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। नेक्स्ट, ओजोन परत के संरक्षण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन का मुख्य स्रोत क्या है? इसका सही जवाब है refrigerator. B option correct option है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन से ओजोन परत का बहुत नुकसान होता है, यह रेफ्रिजरेटर से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट, हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? सही जवाब क्या होगा? तो पौधों की बहुत सी संस्कृति से जो है यह संबंधित है, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। हाइड्रोपोनिक्स पौधों की प्रजातियों से संबंधित होता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, जवाई के जंगल किस प्रदेश में है? तो जवाई के जंगल जिस प्रदेश में है उसका नाम है राजस्थान। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। जवाई के जंगल, वैसे आपको सवाई जयसिंह का नाम याद होगा, इसी का मिलता जुलता जो है नाम है। जवाई के जंगल राजस्थान में जो पाली जिले में है, इन्हें कंजर्वेशन रिजर्व स्टेट्स मिला हुआ है।
सॉरी स्टेटस मिला हुआ है, कंजर्वेशन रिजर्व स्टेटस इसका जो है मिला हुआ है, किसका? जवाई के जंगल का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से क्या जलवायु परिवर्तन पर एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है? बताइए इनमें से क्या जो है जलवायु परिवर्तन पर एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, प्रदूषण नियंत्रण के लिए राष्ट्रीय मिशन। प्रदूषण नियंत्रण के लिए मिशन जो है जलवायु परिवर्तन पर एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट, ग्रीन इकोनॉमी किसके नेतृत्व में है? तो ग्रीन इकोनॉमी किसके नेतृत्व में है? यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट प्रोग्राम, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। Green economy United National Nations Environment Programme यानी यूएनईपी के नेतृत्व में है। याद रखिएगा UNEP United National sorry United Nation Environment Programme. पर्यावरण अधिनियम 1986 के अंतर्गत कार्य करते हुए भारत सरकार ने किस प्रदेश में सर्वाधिक पर्यावरण संवेदनशील जगहों की खोज की है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है Maharashtra. A option correct option है। भारत में सबसे ज्यादा पर्यावरण संवेदनशील जगह जो है महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? इसका सही जवाब क्या होगा? अगर जवाब मालूम है तो कमेंट में बताइए। इसका सही जवाब है B option, Bihar. Vikramshila Ganga dolphin अभ्यारण्य बिहार में है, जो गंगा की डॉल्फिन की सुरक्षा के लिए बनाया गया है। गंगा की डॉल्फिन जो है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। नेक्स्ट, निम्नलिखित प्रोटोकॉल में से कौन सा एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग तंत्र से संबंधित है? इसका सही जवाब है, बताइए। इसका सही जवाब है नागोया प्रोटोकॉल, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। नागोया प्रोटोकॉल एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग तंत्र से संबंधित है। यह 29 अक्टूबर 2010 को हस्ताक्षरित हुआ था। किस शहर को टाइगर गेटवे ऑफ इंडिया कहा जाता है? सही जवाब है नागपुर। बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। महाराष्ट्र के शहर नागपुर को टाइगर गेटवे ऑफ इंडिया कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। पहला अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता, दूसरा अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र और तीसरा अंतरराष्ट्रीय मक्का और गेहूं सुधार केंद्र। ये क्रमशः किस देश में है? इसका सही जवाब होगा Italy, Philippines, Mexico. A option correct option है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और इसके बारे में देख लेते हैं। अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता का कार्यालय इटली के रोम में है। अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र फिलीपींस, जबकि अंतरराष्ट्रीय मक्का और गेहूं सुधार केंद्र मैक्सिको में है। नेक्स्ट, जैव विविधता का अंतरराष्ट्रीय कार्यालय कहां पे है? इसका सही जवाब क्या होगा?
इसका सही जवाब है रोम। बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। जैव विविधता का अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय रोम में है। आज का डिस्कशन यहीं तक है। नेक्स्ट क्विज में नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और आप लोग कमेंट किया करिए। जिस क्वेश्चन का जवाब आपको पता है आप कमेंट में बताइए। आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। आपके प्रतिक्रियाओं का मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है। तो thank you, मिलते हैं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा।